जी नमस्कार, BIG NEWS9 से कैमूर जिला के डीआरसीसी कार्यालय में यहाँ के मुख्य प्रबंधक मोहम्मद अख्तर साहब हैं। सर नमस्कार।
हाँ नमस्कार।
जानना चाहेंगे कि sir स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड Bihar सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है और सात निश्चय योजना के अंतर्गत आता है, जिसमें जानना चाहेंगे कि यहाँ पर छात्र किन किन सब्जेक्ट के लिए, किन किन नए पाठ्यक्रम के लिए उन लोगों को सुविधा मिल सकता है।
जी, हमारे यहाँ माननीय मुख्यमंत्री जी की तरफ से हंड्रेड परसेंट गारंटी पर बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड दी जा रही है, जिसमें जो भी लड़का बिहार से पास आउट है, मैट्रिक और इंटर, उनको स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड दी जा रही है। हायर एजुकेशन के लिए यहाँ तक कि पॉलिटेक्निक भी करेंगे उनको दिया जाएगा। उसके लिए ज़रूरियात का साथ है मैट्रिक इंटर का original document, Aadhaar card, bank passbook, college का फी स्ट्रक्चर, बोनाफाइड सर्टिफिकेट, निवास प्रमाण पत्र और अप्लीकेंट को अप्लीकेंट का पासपोर्ट साइज फोटो और अप्लीकेंट को अप्लीकेंट दोनों मतलब यहाँ पे फिजिकली प्रेजेंट रहेंगे हमारे डीआरसीसी काउंटर पे। ऑनलाइन होगा, उसके बाद वेरिफिकेशन होगा।
उनके अभिभावक का भी कुछ होगा
हाँ, अभिभावक का साइन होता है और के फ़ोटो मतलब उनका लगेगा।
और उनका डॉक्यूमेंट कुछ,
उनका डॉक्यूमेंट आधार कार्ड केवल लगेगा। आधार कार्ड दोनों का है, अप्लीकेंट और को अप्लीकेंट दोनों का।
जो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना है सरकार की, मतलब किन किन पाठ्यक्रम के लिए छात्रों को मिल सकता है?
जो इंटर के बाद बीए कर रहे हैं उनको भी मिलेगा, BSc, MSc, MA, BEd course को छोड़ के सभी कोर्स के लिए है। जो हमारे जीएनएम का है, एएनएम के लिए नहीं है।
एएनएम, जीएनएम, एएनएम के लिए नहीं है।
नहीं, हमारे यहाँ Bihar स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड का संकल्प है, उसमें जो भी पाठ्यक्रम सूचीबद्ध है उन सभी को दिया जाएगा।
BA, BA, LLB,
चार लाख।
BA, BA, LLB, BTech, MTech, सब बीटेक उटेक
हाँ, बीए, एलएलबी और बीटेक का भी है, सभी के लिए चार लाख रुपया तक माननीय मुख्यमंत्री जी की तरफ से हंड्रेड परसेंट गारंटी पर दिया जा रहा है।
कुछ छात्रों को जानकारी के अभाव में लोगों को कहते हैं, गार्जियन भी परेशान रहते हैं, वो लोग कहते हैं कि मतलब कि अधिक ब्याज बढ़ेगा, तो उसका प्रक्रिया क्या है?
मैं क्लियर कर दूं ब्याज का, इसमें है कि क्राइटेरिया की जो लेडी यानी गर्ल्स है, ट्रांसजेंडर है, दिव्यांग है, उन लोगों के लिए मात्र एक परसेंट है और लड़कों के लिए चार परसेंट है। वो भी कोर्स कंप्लीट होने के एक साल के बाद मोरेटोरियम पीरियड है, उसके बाद मतलब पैसा लगेगा, जो ब्याज है, इंटरेस्ट है, वो भी सिंपल इंटरेस्ट है। कोर्स कंप्लीट होने के बाद देना है और किस्त में भी देना है। चार लाख रुपया तक ले रहे हैं तो चौरासी किस्तों में देना है। उसी तरीके से डिफाइन है कि चार लाख से कम है तो कितने किस्तों में दिया जाएगा।
तो यदि बीए कर रहा है, साधारण विषय है, सब छात्र करते हैं, उनके लिए मतलब बीए के लिए कितना किस्तों में जमा करना होगा?
बीए के लिए भी मतलब दिया जाएगा। मान लिया जाए एग्ज़ाम्पल तौर पर कि बीए करने में महाविद्यालय का एक लाख रुपया फ़ी है या पचास हज़ार रुपया तो पचास हज़ार जो फ़ी हुआ कॉलेज के अकाउंट में चला जाएगा और लिविंग एक्सपेंसेस अपने लड़के के अकाउंट में जाएगा। लिविंग एक्सपेंसेज हुआ, बुक का, स्टेशनरी का, ये सब पैसा उनको जाएगा।
उनको जाएगा तो कितना किस्तों में जमा?
यदि चार लाख से कम है तो उनको मतलब किस्त वाइज मतलब लगेगा, कोर्स कंप्लीट होने के एक साल के बाद मोरेटोरियम पीरियड है तो किस्त वाइज में देंगे।
और जो छात्र उसको जमा करना चाहेंगे, उन लोग आर्थिक रूप से कमज़ोर हो पाते हैं, नहीं भी कर पाते हैं, छात्र छात्राएँ हैं, तो उन लोगों के लिए सरकार के लिए क्या व्यवस्था है? जब तक नौकरी लग जाएगा, चाहे जो भी सरकार बोले, उनके बारे में क्या बताना चाहेंगे?
नौकरी लगने के बाद देंगे, यदि नौकरी नहीं लग रहा है तो एक सेल्फ डिक्लेरेशन यहाँ पे लिख करके देंगे डीआरसीसी वित्त निगम में कि अभी मतलब वो बेरोजगार हैं, नौकरी लगने के बाद दिया जाएगा। इस तरीके का एक मतलब सेल्फ डिक्लेरेशन देंगे।
सर एक और चीज़ है कि कोर्स कर लेता है छात्र, उसके बाद तुरंत उसका पैसा जमा करना पड़ता है कि कुछ छूट मिलता है समय?
कोर्स कंप्लीट करने के एक साल के बाद मोरेटोरियम पीरियड है, एक साल की छूट है, एक साल के बाद मतलब उनको देना रहता है।
हम्म, हम्म, कोर्स करने के एक साल के बाद उनको अपना जो पैसा लिए हैं डीआरसीसी कार्यालय से, उनको जमा करना होता है और चार लाख से तक है, चाहे चार लाख से कुछ अधिक है, तो उसको चौरासी किस्तों में जमा की जा सकती है। यदि एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख के लगभग है तो उसका किस्त कम में उनको जमा करना पड़ेगा। हम्म।
जी।
तो और कुछ मतलब संदेश क्या देना चाहेंगे जो सरकार की योजना?
ये स्टूडेंट क्रेडिट जब सरकार की महत्वपूर्ण योजना बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड है, जो कि हमारे बिहार का ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो जो है बहुत कम है, जो कि अभी के दौर में चौदह पंद्रह परसेंट की अनुमानता है, इसको तीस से चौंतीस परसेंट लाने की मतलब मुहिम चलाई जा रही है कि माननीय मुख्यमंत्री जी की तरफ से स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के तहत किसी का पढ़ाई नहीं रोके, मतलब पैसा के बगैर आर्थिक रूप से जो कमज़ोर हो आगे की पढ़ाई अनुरोध रखे और पैसा लेकर सही जगह मतलब एजुकेशन अपना ले।
स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड तो इस सरकार की प्रमुख योजनाएँ हैं। डीआरसीसी के अंतर्गत और किन किन योजनाओं को क्रियान्वित किया गया है और छात्रों को और छात्राओं को चाहे जो युवाओं को लाभ मिल सकता है, बताएँ।
हाँ, और योजना हमारे यहाँ मुख्यमंत्री निःशेष स्वयं सहायता भत्ता योजना है। मुख्यमंत्री निःशेष स्वयं सहायता भत्ता योजना वैसे अभ्यर्थी को दिया जाता है जो इंटरमीडिएट पास आउट है और आगे की पढ़ाई नहीं कर रहे हैं और जो बेरोजगार है, कहीं अध्ययनरत नहीं है, तो उनको एक हज़ार रुपया प्रति माह स्वयं सहायता भत्ता रोजगार तलाशने हेतु दी जाती है, जिनकी उम्र बीस से पच्चीस साल होनी चाहिए। उनके लिए कागजात है मैट्रिक इंटर का ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, सीएलसी, निवास प्रमाण पत्र, आधार कार्ड।
तो आएँगे हमारे डीआरसीसी काउंटर पर, ऑनलाइन होगा, उसके बाद वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद अगले माह से एक हज़ार रुपया उनका अकाउंट में जाना स्टार्ट होगा।
केवल साल भर के लिए एक साल?
दो साल दो साल के लिए, जिनकी उम्र बीस से पच्चीस साल के बीच है उनको दिया जाता है चौबीस हज़ार रुपया।
दो साल।
उसके बाद हमारे यहाँ के वाई पी है, कुशल युवा कार्यक्रम, जो कि कुशल युवा कार्यक्रम सभी के लिए है। Matric, inter, graduation, M A criteria सब डिफाइन है। उन सभी को मतलब के वाई पी एक प्रशिक्षण कुशल युवा कार्यक्रम का है जो के वाई पी सेंटर के माध्यम से दिया जाता है। उनका भी ऑनलाइन हमारे यहाँ ही डी आर सी सी पे होता है। ऑनलाइन ऑनलाइन होने के बाद में पावती रसीद लेकर जाते हैं के वाई पी सेंटर पे, कहीं भी बिहार में किसी भी के वाई पी सेंटर पे, तो वहाँ उनका नामांकन होता है। उसके लिए भी है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट होना चाहिए, निवास प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, बैंक पासबुक। आएंगे हमारे डीआरसीसी, ऑनलाइन करेंगे। ऑनलाइन करने के बाद में फिर उसके बाद अपना जाएंगे पावती रसीद लेकर के और के वाई पी सेंटर में एडमिशन लेंगे।
के I P centre में एडमिशन लेने के बाद छात्रों को मतलब कि सरकार के तरफ से क्या क्या सुविधा और ए, किन चीज़ों का प्रशिक्षण मिलेगा उन्हें?
के वाई पी में जब वो एडमिशन लेंगे सेंटर में तो वहाँ पे हिंदी, इंग्लिश और भाषा संवाद का ज्ञान मतलब उनको दिया जाता है। यदि नौकरी में भी जाएंगे तो कहीं इंटरव्यू है तो उसमें कैसे अपने आप को फेस करेंगे, कैसे पेश करेंगे, उस तरह तौर तरीके को वहाँ पे बताया जाता है, प्रशिक्षण दी जाती है। कंप्यूटर का बुनियादी शिक्षा हुआ, हिंदी, इंग्लिश, भाषा संवाद, कुशल संवाद के बारे में उनको ज्ञान मतलब दिया जाता है। एक सर्टिफिकेट सरकार के तरफ से इशू किया जाता है। तकरीबन 240 घंटे का कोर्स होता है, तकरीबन पौने तीन महीने का कोर्स है।
उस कोर्स के अंतर्गत छात्र कहीं भी नौकरी में चाहे कहीं भी उनको सुविधा मिलेगी और मतलब कि आर्थिक रूप से कुछ और लोन वोन के माध्यम से कुछ उन लोगों को रोज़गार हेतु चाहे रोज़गार प्राप्त करने के लिए कुछ सुविधा।
हाँ, फर्स्ट प्रायोरिटी बिहार सरकार का रहता है ताकि जो के वाई पी कोर्स किए हुए हैं उनको मतलब नौकरी में मतलब वरीयता दी जाती है।
तो मतलब कि छात्रों को क्या क्या डॉक्यूमेंट लाना होता है, कितना उनका शिक्षा स्तर होना चाहिए, क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए?
के वाई पी के लिए मास्टर डिग्री तक भी रहेगा तो हो जाएगा। मैट्रिक, हाँ मैट्रिक डिग्री भी है उनके पास, पास आउट तो के वाई पी कर लेंगे, ग्रेजुएशन भी है तो कर लेंगे और इंटर पास भी कर सकते हैं।
न्यूनतम शिक्षा।
लेकिन आपको बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड और S H A, Bihar student credit card में मैट्रिक और इंटर पास आउट पे ही स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड दी जाती है और स्वयं सहायता भत्ता है उसमें इंटर पास केवल होना चाहिए।
सर एक चीज़ और बताइए कि जो यहाँ डीआरसीसी कार्यालय से चार तीन योजनाएँ संचालित होती है, जैसे ने बताया कि जो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड लिया है, स्वयं सहायता भत्ता को जो लाभ ले रहा है, तीनों का मतलब कि एक छात्र तीनों चारों सुविधा ले पाएगा कि नहीं?
जो मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना का लाभ ले लिए तो उनके द्वारा सेल्फ डिक्लेरेशन में लिख के दिया जाता है कि मेरे द्वारा आगे की पढ़ाई नहीं की जा रही है और मैं कहीं अध्ययनरत नहीं हूँ और कहीं रोज़गार में नहीं हूँ। तो तो सेल्फ डिक्लेरेशन में ही दे देते हैं। तो उसके बाद उनको आगे का कोई स्कीम का लाभ नहीं मिलेगा।
जो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना ले रहे हैं और उसके लिए जो के I P बता रहे हैं वो मिल पाएगा।
नहीं, स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड का जब लाभ ले लेंगे तो उनको के वाई पी का लाभ नहीं मिलेगा। के वाई पी ले करके स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं। यदि पहले के वाई पी ले लिए और फिर स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड का लाभ लेना चाहते हैं तो उस केस में मिलेगा, लेकिन पहले स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड का लाभ ले लिए और फिर चाहें कि हम के वाई पी कोर्स करें तो एलिजिबल नहीं है।
सर नमस्कार, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोगों के चैनल के माध्यम से आपने सूक्ष्म एक एक पॉइंट पर जवाब दिए और छात्रों को बताने का काम किए कि बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड और के I P जो छात्रों को ट्रेनिंग दी जाती है आगे नौकरी और उन लोगों को एक प्रमाण पत्र मिलेगा, दस्तावेज़ मिलेगा और एक योजना का बता रहे थे सर वो एस एच ए स्वयं सहायता भत्ता जो सरकार की बहुत ही प्रमुख योजना है, जो कि रोज़गार तलाश जिसको पास नहीं मिल पा रही है उनको स्वयं सहायता अपने सहायता के लिए दो साल तक एक एक हज़ार रुपया मिलेगा, जिसके अंतर्गत वो अपना फार्म आवेदन कर सकते हैं।
एस एच स्वयं सहायता भत्ता। एक हज़ार रुपया रोज़गार तलाश में।
कहीं भी दौड़ने की ज़रूरत नहीं है। वो लोग इंटर और मैट्रिक कर कर बैठे हुए हैं, आगे की पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, वैसे लोग ज़रूर आवेदन करें।
और यहाँ हमारे यहाँ जो कैमूर डिस्ट्रिक्ट है, जो कि यूपी से बहुत सटे है तो बॉर्डर, तो बहुत सारे ब्लॉक है जो हमारे, जो यूपी से पास आउट वहाँ के लड़के हैं, उनको भी वरीयता दी गई है यहाँ पे। वैसे ब्लॉक है चैनपुर हो गया, चांद हो गया, दुर्गावती हो गया, अधौरा हो गया, रामगढ़ और नुआव। इन सभी ब्लॉक के लड़के यदि यूपी से ही पास आउट हैं तो उनको तीनों स्कीम का लाभ दिया जा सकता है।
यदि भभुआ हो, अधौरा हो, यदि नुआव हो, दुर्गावती हो, तो इन इन लोगों को मोहनिया हो।
हाँ स, स, सभी को मिलेगा, सभी को तीनों स्कीम का लाभ मिलेगा।
सर बता रहे हैं कि सभी लोगों को मिलेगा, कहीं भागे दौड़ने की ज़रूरत नहीं है। सरकार के हर एक योजनाओं का लाभ लें और छात्र आगे की पढ़ाई करें, अपने माता पिता और अपने जो भी सपना है पूरे ज़रूर करें और सरकार की योजनाओं का लाभ ले। इसी के साथ BIG NEWS9 से विवेकानंद पटेल की रिपोर्ट।